Flaxseeds सेहत का खजाना होता है और हमें ज़रूर खाना चाहिए। सर्दियों में तो इसे ज़रूर ही खाना चाहिए। आज एक टेस्टी और हेल्दी लड्डू की रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इसे आप ज़रूर बनाइएगा इन सर्दियों में और ज़रूर से खाइएगा। ओमेगा थ्री फैटी एसिड से भरपूर ये अलसी के लड्डू बहुत ही टेस्टी बनेंगे और डायबिटीज पेशेंट्स भी इसे आराम से खा सकते हैं, क्योंकि मैं इसे बिना शक्कर और गुड़ के बना रही हूँ।
नमस्कार, मैं Archana Sinha और स्वागत करती हूँ आपका किचन में। तो बनाना शुरू करें।
यहाँ मैं 200 ग्राम अलसी ले रही हूँ और इसे कढ़ाई में डाल करके ड्राई रोस्ट कर रही हूँ। फ्लेम को आप मीडियम टू हाई रखिएगा और इसे लगातार चलाते हुए भुनेंगे। एक से दो मिनट में ही ये चटकना शुरू हो जाएगा। आवाज़ सुन रहे होंगे आप। और इसे इस तरह से लगातार चलाते हुए ये देखिए पटपट सी आवाज़ हो रही है और इसका कलर भी थोड़ा सा चेंज हो गया है। बस इस स्टेज पे हम इसे प्लेट में निकाल करके ठंडा होने के लिए रख देंगे। Flaxseeds को कहीं पे अलसी और कहीं पे तीसी भी कहते हैं। आपके शहर में क्या कहते हैं मुझे बताइएगा। ये ठंडा हो गया है और अब इसे हम मिक्सी में डाल करके इसका पाउडर बनाएंगे। आगे बढ़ने से पहले आपसे अनुरोध करूंगी दोस्तों कि आप चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर से ऑन कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। इसे एक से दो बार अच्छी तरह से चम्मच से चलाते हुए हम बारीक पीसेंगे और आप देख रहे होंगे ये बिल्कुल बारीक हो गया है। बारीक होने पर तीसी जो है अलसी, इसमें से खुद ही अपना तेल रिलीज करता है। आप देख रहे होंगे ये बिल्कुल ऐसे देख रहे होंगे कि एकदम गीला गीला सा आपको दिख रहा होगा। इस स्टेज पर भी जब आप इसको इस तरह से लड्डू का फॉर्म देंगे ना, तो ये देखिए लड्डू की तरह बन रहा है। तो तीसी खुद ही अपना तेल रिलीज करता है, तो इसमें बहुत ज़्यादा घी वगैरह डालने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। थोड़े से ड्राई फ्रूट्स ले लिए जाएं इसमें डालने के लिए। मैं यहाँ थोड़े से काजू और इलायची ले रही हूँ, उसका पाउडर डालूंगी। काजू को मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। इलायची पाउडर को हम इसमें मिक्स कर देंगे। और एक हेल्दी ऑप्शन मैं यहाँ पे ट्राई कर रही हूँ दोस्तों। मैं यहाँ पे गुड़ और चीनी नहीं डाल रही हूँ। ये Stevia Powder है जो कि बहुत ही हेल्दी होता है और डायबिटिक जो पेशेंट हैं वो आराम से इसे खा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने काजू भी डाल दिया है और इसमें मैं अब थोड़ा सा पिघला हुआ घी, दो चम्मच काफ़ी होगा इतने अलसी के लिए, तो आप इसमें ऐड कर दीजिए। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए।
हाथों से इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि खूब अच्छी तरह से ये एक सार सा हो जाए और उसके बाद हम इससे लड्डू बनाना स्टार्ट करेंगे। ये देखिए मैं इसे मिक्स कर रही हूँ। ये खूब अच्छी तरह से मिक्स हो रहा है और कलर भी देख रहे होंगे दोस्तों, ये कितना अच्छा दिख रहा है। हेल्दी तो ये होता ही है, साथ ही साथ ये लड्डू बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। थोड़ी थोड़ी मात्रा लेते हुए इस तरह से हम इसका लड्डू बना लेंगे। बहुत ही आसानी से बन जाएंगे, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे ये लड्डू। तो ज़रूर इन सर्दियों में बनाइए और खाइए। मिलती हूँ आपसे किसी और रेसिपी के साथ इसी किचन में। अपना बहुत ख्याल रखिए दोस्तों, धन्यवाद। वीडियो को Like Share करना और चैनल को Subscribe करना ना भूलें।